Hello दोस्तों and welcome to testbook dot com. I hope आप लोगों को मेरी ऑडियो और वीडियो अच्छे से आ रही होगी। यार एक काम करो, जल्दी से अपने अपने ग्रुप में शेयर कर दो। बहुत दिन से तुम लोगों ने शेयर नहीं किया हुआ है, शेयर कर दो अपने अपने ग्रुप में जल्दी से। और मुझे बताओ ऑडियो वीडियो सभी को प्रॉपर आ रही है? कोई ऐसा तो नहीं जिसको ऑडियो वीडियो ना आ रही हो, ठीक है। तो गाइज आज हम लोग बात करने वाले अपने current affairs की, जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, जहाँ पे हमारे लिए जो है वो <clears throat> चाहे वो स्टैटिक पॉइंट हो, चाहे वो हमारे current affairs की न्यूज़ हो, वो हमारे लिए यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट रहने वाली है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो आज सुबह छः बज चुके हैं और यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो है हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सुमन, वागिसा, दिनेश, पवन, ये सभी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। और सभी लोगों को सबसे पहले तो गुड मॉर्निंग है, ठीक है। तो शेयर कर दीजिए अपने अपने ग्रुप में। तो संसार कायरों के लिए कोई स्थान नहीं होता है, समझ रहे हो कि नहीं? जो पीठ दिखा करके भागते हैं ना, उनके लिए कोई स्थान नहीं है। लड़ना पड़ता है, बोलना पड़ता है, झगड़ना पड़ता है, सीखना पड़ता है, फिर उसके बाद से इंसान जो है वो यहाँ पर सस्टेन कर पाता है। नहीं तो जो चुपचाप से बैठ करके सब कुछ बर्दाश्त करता है वो एक दिन दबा दिया जाता है, ख़त्म हो जाता है, बर्बाद हो जाता है। तो गाइस लड़ना है, लड़ना है, लड़ना है, ये तीन बातें याद रखिएगा। <laughs> कौन सी? कि लड़ना है, लड़ना है, लड़ना है। तो अपने एग्ज़ाम जो कि आने वाले हैं, सभी को पता है कि current affairs का पोर्शन कितना इंपॉर्टेंट हो चुका है एस एस सी के एग्ज़ाम में। शायद अगर आज से पाँच साल छः साल पहले की अगर हम बात करें तो current affairs S S C के एग्जाम में आते ही नहीं थे, लेकिन जैसे जैसे पैसेज ऑफ टाइम बढ़ा हमारे current affairs का वेटेज बढ़ता चला गया। अब current affairs से रिलेटेड स्टैटिक फैक्ट और current affairs ही हमारे एग्जाम में सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा पूछे जाते हैं और ये हमारे एग्जाम के पंद्रह दिन पहले तक के पूछे जाते हैं, जैसे कि आप लोगों ने आई सी ए आर ए के एग्जाम में भी देखा था। तो अब हमारे पास मौका है कि हम इस current affairs को पढ़ें। अब ये बात आती कितने महीने का पढ़े, तो छः महीने की चीज़ों को याद रख पाना बड़ा मुश्किल काम होता है। इसीलिए बार बार रिवीजन, बार बार जो है उसका अभ्यास ही जो है वो हमको इस काबिल बनाता है कि हम जो है क्या कर सके, हम वहाँ पे सस्टेन कर सके। तो इसी उम्मीद के साथ एक बार फिर से मैं आपके सामने यहाँ पर जुड़ चुका हूँ और आपसे यहाँ पर बात करने वाला हूँ आज नेशनल सेफ्टी डे के दिन। आज है नेशनल सेफ्टी डे, मतलब हमारा चार मार्च को होता है नेशनल सेफ्टी डे। कोई भी काम करिए सेफ्टी के साथ करिए, चाहे आप गाड़ी चला रहे हो या अपने किसी इंजीनियरिंग का काम कर रहे हो या आप घर में इवन अपने घर का रिपेयरिंग के लिए बिजली का काम करो, पूरी सेफ्टी के साथ किसी भी काम को करिए, क्योंकि जान है तो जहान है, समझ रहे हो कि नहीं?
आगे चलते यहाँ पे हमारा जो है एसएससी सीजीएल का जो मास्टर क्लास चल रहा है दो बज के बीस मिनट पे, एसएससी के सभी एग्जाम्स के लिए दो बज के बीस मिनट पे, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और क्लास के अंत में मैं इसका टॉपिक आपको बताऊंगा कि आज टॉपिक क्या रहने वाला है। तो वही अगर भूल जाऊंगा तो कल जो हमने टॉपिक कंटिन्यू किया था उसी का सेकंड पार्ट आज हम लोग करेंगे। मतलब आज कल हम लोगों ने डैम के ऊपर बात कर रहे थे ना, तो डैम के ऊपर ही आज हम लोग यहाँ पर आ, कल भी हम लोग आज की क्लास में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है ना। S S C fresher batch number three, code लगाइए पंकज सी, आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए दोस्तों तो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है, किस मुगल सम्राट के शासनकाल के दौरान हिंदी महिला हिंदू महिलाओं को सती होने से समाप्त कर दिया गया? ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में सत्रह सेकंड में हो जाने चाहिए। तो जहांगीर, अकबर, शाहजहां, औरंगजेब। सत्रह second is more than enough time है, ज्यादा समय है अगर आपको आता है तो। देखिए यहाँ पर तिरपन परसेंट लोगों ने इसको स्किप किया, छोड़ दिया है, ठीक है ना। लेकिन अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो हिंदुओं को लेकर के काम करने वाला एक ही मुगल सम्राट था, वो था अकबर। तो अकबर के ऊपर टिक करेंगे, नंबर लेकर के जाएंगे और यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर हम इस तरीके से इसको बनाया जा सकता है। अगर आप ये बुक लेना चाहते हैं, देखो ये जीए का तो चलो आप मेरे साथ रिवीजन कर लेते हैं, लेकिन एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके लिए मैं मैं, मैं पर्सनल बोलना चाहता हूँ कि आप किसी ना किसी किताब से उसको लगाइए, वो है हमारा क्वांट। मैथ नहीं बोलता हूँ मैं उसको, क्वांट बोलता हूँ। बहुत डिफरेंस होता है मैथ और क्वांट्स में। तो क्वांट के लिए ये बड़ी अच्छी बुक है, एस चांद पब्लिकेशंस के मंगाई बनाई गई है और testbook के इसमें कंटेंट है। मेहनत करनी पड़ेगी भाई, तभी क्वांट निकलने वाला है। चलिए दोस्तों रिवीजन शुरू किया जाए। एक बार यार जय हिंद के साथ शुरुआत करते हैं, सभी लोग एक बार जय हिंद बोलेंगे और दो सौ बीस बच्चों के साथ हम लोग रिवीजन करते हैं, ठीक है ना। जल्दी से सभी लोग, क्या आप लोग तैयार है रिवीजन के लिए? सभी बच्चे तैयार है भाई? सभी लोग तैयार है? आज नेशनल सेफ्टी डे के दिन देखो याद रखना बहुत जरूरी है भाई, बहुत जरूरी है। हमारे एग्जाम में जो भी प्रश्न पूछे जाए, चाहे लद्दाख की वो हमारी मेल टीम हो चाहे फीमेल टीम हो, हमारे आ, बीजिंग ओलंपिक में किसको सबसे ज़्यादा मेडल मिले, सब कुछ याद रखना, दिमाग में बैठा के रखना जरूरी है, ठीक है। तो वही उम्मीद कर रहे हैं कि भाई हम जितना पढ़ रहे हैं वो हमारे दिमाग में रहना जरूरी है। चलिए यहाँ पर कर लेते। तो आ, सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर आ, आता है विश्व दिवस, विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, इंटरनेशनल सिविल डिफेंस डे। ये हमारा कब से मनाया जा रहा है? यहाँ पे क्वेश्चन क्या था, हाँ कब से मनाया जा रहा है, तो ये नब्बे से, बानवे से, चौरानवे से या छियानवे से। तो इंटरनेशनल सिविल डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन जो कि हमारा बनाया गया था उन्नीस सौ नब्बे में, आप लोगों ने देखा ही है, नब्बे में बनाया गया था और तब से एक मार्च को हम लोग ये दिन मनाते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आते हैं, इकतीसवें दक्षिण पूर्व एशिया खेलों का आयोजन कहाँ पे होने वाला है? कल हम लोगों ने साउथ ईस्ट कंट्रीज की बहुत बात की थी, चाहे वो हमारे सार्क नेशन हो, चाहे एशियन कंट्री हो, चाहे बिम्स्टेक कंट्री हो, बहुत बातें की थी उसके ऊपर। तो I hope आप लोगों ने इसके ऊपर देखा भी होगा कि ये जो खेल है ये वियतनाम में होने वाले, वियतनाम जिसकी कैपिटल हनोई है, याद होगा सभी को, ये होने वाले। इंडोनेशिया की कैपिटल सभी को पता है नूर संतारा है, सभी को कोई जाकर्ता तो नहीं बोल रहा है, नूर संतारा यहाँ की कैपिटल। अगर हम मलेशिया की बात करेंगे तो कुआलालंपुर है, है ना। सिंगापुर की बात करेंगे तो सिंगापुर सिटी है। बहुत बढ़िया जनता, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ब्लू क्रॉस ऑफ इंडिया ने अंतरराष्ट्रीय पशु कल्याण के लिए पहली हमारी अपनी तरह की एम्बुलेंस चालू की है। दिल्ली ने, चेन्नई ने, मुंबई ने, पटना में। तो गाइस कल क्या था, तो कल आप लोगों ने बताया था सर कल जो है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे था तीन मार्च को, और उसके बाद से हमारे चेन्नई ने ये अपनी पहली स्कीम, पहली तरह की स्कीम चालू की है, याद रखिएगा, ठीक है ना। <clears throat> चलिए आगे तब चलते हैं। हाँ यहाँ पर, हाँ सरकार ने किस वर्ष भारतीय ध्वज संहिता संशोधन करके हमारे पॉलिस्टर पर ध्वज बनाने की अनुमति दे दी है? पॉलिस्टर के ध्वज बनाए जाएंगे। दो हज़ार है, दो हज़ार दो है, दो हज़ार चार है, दो हज़ार छह। देखिए गाइज यहाँ पे रेशियो तीन अनुपात दो ही होगा भाई, ये हमारा विड्थ होती है और ये हमारा लेंथ होता है, तो ये यही रहेगा। लेकिन कल जो क्वेश्चन था ना उसमें हमारा क्या दिया था, उसने दिया था कि आपका डेढ़ सौ विड्थ दिया गया है तो आपको लेंथ निकालना था, तो मैंने इसलिए दो अनुपात तीन किया था, तो टेंशन नहीं लेना था। यहाँ पर दो हज़ार दो जितने लोग बोल रहे हैं बच्चों का जवाब यहाँ पे सही है, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब सात दिसंबर को हमारा ध्वज डे मतलब बनाया जाता है। आपको बताना है कि हमारा गुड़गांव में एन जी ओ जिसने हमारे किसके लिए जल खुशहाली स्कीम शुरू की है, राजस्थान में इस चीज की शुरुआत की गई है। बिल मिलिंडा है, अपाचे है, सफल है, पहल है या स्माइल फाउंडेशन है, क्या होना चाहिए? यहाँ पे सर ने क्वेश्चन पूछा जल खुशहाली स्कीम किसने शुरू की है। चलिए जल्दी से जनता जवाब देगी, जनता बोलेगी सर सही उत्तर होना चाहिए। मेरे को भी लग रहा है कि सर पहल फाउंडेशन की मदद से ये की गई है, जितने लोग बोल रहे हैं बिल्कुल सही है। एस एम सहगल फाउंडेशन के सहयोग से हमारा और पहल फाउंडेशन के सहयोग से ये जल खुशहाली लाया गया। अच्छा एक बताइए, काहिरो इजिप्ट में जो है वो किसने निशानेबाजी में पहला गोल्ड मेडल जीता है? पहला गोल्ड मेडल जो है वो किसने जीता निशानेबाजी में? देवांश सिंह है, जीतू रॉय है, सौरभ चौधरी है या गगन नारंग है? ये देखिए मैंने क्वेश्चन मार्क बना दिया। तो यहाँ पर जनता बोलेगी सर हमारे यहाँ पर जो काहिरो इजिप्ट में जिन्होंने पहला यहाँ पर गोल्ड मेडल जीता है उनका नाम है बिल्कुल सौरभ चौधरी जी, लखनऊ के रहने वाले हैं भाई साहब, और इन्होंने गोल्ड मेडल जीता हुआ है। याद रखिएगा टेन मीटर एयर पिस्टल में, टेन मीटर एयर पिस्टल में एग्जाम में यह भी पूछा जा सकता है। चलिए आगे तब चलते हैं। वन स्टॉप सेंटर महिलाओं के लिए जिसका नाम है मनोरक्षा। बेटा उनके ऊपर किसी भी तरीके का कोई अगर हमारे वायलेंस किया जा रहा है तो महिलाओं के लिए ये वन स्टॉप सोल्यूशन खोजा गया मनोरक्षा। स्मृति ईरानी जी हैं, राजनाथ सिंह हैं। तो गाइज यहाँ पे मुझे लगता है कि भाई मैं ज़्यादा ऑप्शन की तरफ जाऊंगा ही नहीं, स्मृति ईरानी जी के ऊपर टिक करके आगे बढ़ जाऊंगा, क्योंकि ये जवाब बिल्कुल सही है। स्मृति ईरानी यहाँ पर बिल्कुल सही लग रहा है।
एकदम सही जवाब है। अच्छा एक बात बताइए, ईज डूइंग बिजनेस में हमारे ई बिल्स लेकर के आ गए, मतलब अब क्या होगा, हमारे जितनी भी चीजें होंगी वो डिजिटल बिल के रूप में आपको दिखाई देंगी बिजनेस के रिलेटेड। ये किसने घोषणा की है? निर्मला सीतारमन, सर्बानंद सोनोवाल है, नितिन गडकरी जी हैं, पीयूष गोयल है। तो जनता ने फिर से जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए निर्मला सीतारमन जी, जो हमारे देश की फाइनेंस मिनिस्टर है, पहली फुल टाइम महिला फाइनेंस मिनिस्टर यही है, पहली फुल टाइम। हमारा बोलोगे सर फुल टाइम मतलब कोई पार्ट टाइम भी रहा है? बिल्कुल, इंदिरा गांधी जी पार्ट टाइम भी रह चुकी हैं, लेकिन फुल टाइम हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण जी हैं। अलग अलग लोग अलग अलग प्रतिक्रियाएं देते हैं इनके कार्यकाल को लेकर के, अब सबकी सोच अपनी अलग अलग होती है, तो यहाँ पर आप लोग भी बता सकते हैं आपकी सोच क्या है इनको लेकर के। सत्रह जो हमारे यूनाइटेड नेशन ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स बनाए हुए हैं, उसमें इंडिया का रैंक सटक करके कहां चला गया है? गाइस मैं अभी तक सोच रहा था तीन सौ बच्चे आकर के रिवीजन करने लग जाएंगे, थोड़ा सा यार है मेंटेन रखिए। जनता बोले सर एक सौ बीसवीं रैंक होनी चाहिए, एक सौ बीसवीं रैंक हो चुकी है, हम केवल पाकिस्तान से ही आगे हैं, साउथ ईस्ट के जो हमारे साउथ एशियन कंट्रीज है उसमें से पाकिस्तान से आगे हैं। पाकिस्तान की एक सौ उनतीस है, हमारी एक सौ बीस है, समझ रहे, इसी में भारत वाले खुश हैं, हम पाकिस्तान से आगे हैं, पाकिस्तान से आगे हैं। बाय। अगला क्वेश्चन क्या है, हमारे पश्चिमी वायु कमान का जो है वो हेडक्वार्टर दिल्ली में है, लेकिन इसको किसने आ, किसने इसकी कमान संभाली है, है ना? श्री कुमार है, then उसके बाद राम चौधरी है, मेयर मार्शल संदीप सिंह है, या एयर मार्शल विक्रम सिंह है। तो गाइज आप लोगों को नाम याद बस याद रखना है, तो यहाँ पर सही जवाब होना चाहिए श्री कुमार प्रभाकरन। मैं देखो इसके ऊपर टिक कर रहा हूँ, श्री कुमार प्रभाकरन। जितने भी बच्चे बोलेंगे नंबर उनका यहाँ पर सही लगेगा। तो श्री कुमार प्रभाकरन जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। ये हमारे वेस्टर्न एयर कमांड के क्या बन गए, हमारे कमांडर बन गए। ठीक है, रिवीजन चल रहा है अभी, जितने नए लोग हैं यहाँ पे देखेंगे रिवीजन चल रहा है। National assessment of eradication council के हमारे चेयरमैन कौन बने? देखो यहाँ पे नेशनल असेसमेंट एरिडिगेशन काउंसिल के चेयरमैन कौन बने, तो आपके सामने ऑप्शन लिखे हुए हैं। मेरे को तो जैसे ऑप्शन दिख जाएगा मैं टिक कर दूंगा, इतना तो दिमाग में रहना ही चाहिए डेली अगर हम लोग आते हैं तो। पटवर्धन जी के ऊपर टिक कर दिया जाए, डॉक्टर भूषण पटवर्धन। जितने बच्चे बोल रहे हैं मुझे लग रहा है कि उनका जवाब सही है। अच्छा गाइज आपको मालूम है एरिडिगेशन का जो प्रोग्राम है वो हमारी कौन सी यूनिवर्सिटी शुरू कर रही है? गाइज चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी शुरू कर रही है। सभी को याद है कि भूल गए हो, है ना? चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी शुरू कर रही है हमारे एरिडिगेशन प्रोग्राम को अपने करिकुलम में। सही है ना भाई, याद है सभी को, भूलना नहीं भाई साहब। मैं <coughs> यहाँ पे इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने हमारे किसको मेडल वापस ले लिया, ओलंपिक ऑर्डर मेडल किससे ले लिया? Vladimir Putin, Kim Jong Un है, एम्योन मॉकल है या जो बाइडेन है? तो जनता बोलेगी सर एक ही से वापस लिया जाएगा, वो है व्लादिमीर पुतिन। व्लादिमीर पुतिन से ये मेडल को छीन लिया गया है, वापस ले लिया गया। तो एक नंबर यहाँ पर एकदम सही है। अच्छा एक बात बताइए, भारत ने किसके साथ पचहत्तर मिलियंस का जो है वो बायलैटरल स्वैप कर लिया है? जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, बांग्लादेश है, थाईलैंड है। क्या होना चाहिए यहां पर भारत और किस कंट्री के बीच में हमारे यहां पर बायलैटरल जो है वो स्वैप हो चुका है? <coughs> तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर सही उत्तर होना चाहिए जापान। जापान यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। एक नंबर बोलने वाले मुस्कुराते हुए जवाब दे रहे हैं सर जापान बिल्कुल सही। अच्छा एक बताइए, सन्नी रामाधीन ने फरवरी दो हज़ार बाईस में जिसका निधन हो गया वो कौन से हमारे देश के थे? वेस्ट इंडीज थे, बांग्लादेश थे, श्रीलंका थे या जिम्बाब्वे थे? तो यहाँ पर जनता ने जवाब दे दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए वेस्ट इंडीज के ये महान हमारे स्पिनर थे जिनका निधन हुआ। गाइस पहला जो टेस्ट खेला गया था लॉर्ड्स में खेला गया। लॉर्ड्स के पहले टेस्ट में ये हमारे वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड की तरफ से ये टेस्ट हुआ था और यहाँ पर ये इन्होंने वेस्ट इंडीज को नेतृत्व किया था। तो यहाँ पर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो गाइज ये थे हमारे इंपॉर्टेंट रिवीजन जो हम लोगों ने यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से निपटाया। I hope so दिमाग में एक एक बात बैठ गई होगी। एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोगों को सूचित कर देता हूं कि हमारे फरवरी का सफाया है ना, <clears throat> यहाँ पर बहुत ध्यान सुनिएगा, फरवरी मंथ का हमारा सारा का सारा current affairs, चाहे वो हमारे बजट से रिलेटेड क्वेश्चन हो या हमारे जितना भी हमारे अपॉइंटमेंट हो, जितने भी हमारे बुक एंड ऑथर हो, जितने भी गवर्नमेंट की स्कीम हो, सब कुछ करने वाले हम लोग छः बजे से आठ बजे तक संडे के दिन, ये वाले संडे को करने वाले हैं। किसी को कोई शक है तो बता देगा। यहाँ पर छः से आठ पूरे फरवरी का हम लोग रिवीजन करने वाले हैं, सुबह छः बजे से आठ बजे तक। किसी को कोई शक है? देखो यहाँ पे, देखो मैं यहाँ पे पढ़ाऊंगा नहीं, पहली चीज तो ये, आप लोगों को पूरी अपनी पी डी एफ रिवीजन करके आनी है और एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करना है, तभी मजा आएगा मेरे को कि भैया यहाँ पे जो चार सौ बच्चे आ रहे हैं उनको सारा का सारा बहुत बढ़िया तरीके से दिमाग में चला गया है। तो भाई इस बात का स्वागत सब लोग जय हिंद से कर देंगे। अगर आप यहाँ पर आने वाले तो जय हिंद यहाँ पे लिख देंगे। अब दोस्तों आज के हम लोग हेडलाइंस यहाँ पर पढ़ने वाले हैं और मैं चाहता हूं कि तीन सौ तीस बच्चों के साथ ये हेडलाइन शुरू की जाए। तो जल्दी से सभी लोग यहाँ पर टिक करके ये हेडलाइंस को देखते हैं कि वो कौन सी ऐसी बातें थी जो हमारे एग्जाम के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट बड़ी। कुछ आज बातों को हेडलाइंस में नहीं जोड़ा जा सका है क्योंकि समय की कमी की वजह से आज हमारे कंप्यूटर जी की थोड़ी तबीयत भी गड़बड़ थी, तो हम लोग उसको डिटेल में current affairs में पढ़ेंगे। तो हेडलाइंस आपकी जो है वो यहाँ पे थोड़ी सी कम होंगी, लेकिन डिटेल में current affairs आपको ज्यादा देखने को मिलेगा, इसलिए पूरे वीडियो को आराम से देखिएगा। चलिए शुरू किया जाए। तीन सौ तीस बच्चे में कुछ दस पंद्रह बच्चों की कमी, यार जल्दी से सभी लोग एक साथ, जो बच्चे यार चार सौ आते वो तो आ जाया करे दस मिनट के अंदर अंदर। चलिए दोस्तों तो यहाँ पे शुरू करते हैं। सबसे पहला रिलायंस इंडिया लिमिटेड ने जो है वो Samina Corp from J V to boost electronics manufacturing. Sanmina corporation और रिलायंस इंडस्ट्रीज ने जो हमारे क्या किया है, आपस में एक ज्वाइंट वेन्यू बनाया हुआ है जिससे कि वो इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग है उसको बूस्ट कर सके। मतलब अभी हम लोग इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर डिपेंडेंट है पूरी तरीके से, किसके ऊपर? पूरी तरीके से डिपेंडेंट है चाइना के ऊपर या हमारे जापान के ऊपर या जर्मनी के ऊपर। तो यहाँ पर आ, हमारी दो कंपनीज हैं, एक का नाम क्या है समीना और रिलायंस इंडिया लिमिटेड। इन दोनों ने मिलकर के आपस में टाई अप किया है जिससे कि अब नए नए मोबाइल रिलायंस के अब मोबाइल भी आएंगे।
समझ रहे हो कि नहीं? फिर तुम लोग बोलोगे कि अब मेरे पास जो है वो इंडिया कंपनी का मोबाइल है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन क्या है? Future General launches health insurance plan for the pet dogs. मतलब अगर घर में किसी कुत्ते को हमने पाला हुआ है, किसी कुत्ते को पाला हुआ है तो उसके लिए भी इंश्योरेंस पॉलिसी आ गई है। भाई साहब <coughs> इसको देख करके मुझे एक बात याद आती है, है ना, <coughs> घोड़ों को नहीं मिलती घास और गधे खाते हैं च्यवनप्राश। मतलब हमारे यहाँ पर इंसान जो है वो कुत्ते की मौत मर रहा है और कुत्ते जो है वो हेल्थ इंश्योरेंस उनका हो रहा है। तो गाइज यहाँ पर देखिएगा, ये बड़ी अच्छी बात हमने यहाँ पर निकल के आई है कि इंसान जो है वो कुत्ते की मौत मर रहा है और कुत्तों का हेल्थ इंश्योरेंस हो रहा है। और कौन कर रहा है? फ्यूचर जनरली हमारे ने ये लॉन्च किया हुआ है। ये एक पालतू कुत्तों के लिए पहली हिंदुस्तान में स्वास्थ्य बीमा है। बहुत बढ़िया भाई साहब, धमाकेदार तरीके का, धमाकेदार परफॉर्मेंस। भाई साहब तुम लोग कल बोल रहे थे सर कि हमारी रैंक जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो प्रोग्राम था सत्रह जो गोल अचीव करने में एक सौ बीसवें नंबर पे, लेकिन जस्ट उल्टा यहां पर देखिए, यहां पर नाइट फ्रैंक की एक रिपोर्ट के अनुसार बिलियनर्स की पॉपुलेशन में हम पूरे वर्ल्ड में तीसरे नंबर पे। भाई साहब खरबपति रहते हमारे यहाँ पे, तीसरे नंबर पे हैं पूरे वर्ल्ड में। और यहां पर आप बोल रहे हैं कि हम लोग गरीब हैं। तो भाई हमने बोला भी वही बात ना कि हमारे यहाँ पर किसी के पास इतना पैसा इतना पैसा है कि उसके पास रखने के लिए जगह नहीं है। वो ना नौकरी नौकरानियों के नाम पे, वो अपने जो है वो कुत्तों के नाम पे अकाउंट खुला रहा है और किसी के पास दो वक्त खाने की रोटी नहीं है। इसी को बोलती हैं इनकम इनइक्वलिटी। मतलब हमारे यहाँ पर पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा जो है वो आय का विसंगत मात्रा है। मतलब किसी के पास बहुत पैसा है, किसी के पास है ही नहीं। तो गाइज ये रिपोर्ट नाइट फ्रैंक ने यहाँ पर दी है जिसमें हमारी रैंक तीसरे नंबर पे है बिलियनर्स की पॉपुलेशन में, ठीक है। और यहां पर यह भी बताया गया है कि दो हज़ार इक्कीस में हमारे यहां पे पूरे वर्ल्ड में नौ पॉइंट तीन बिलियनर्स जो है वो बढ़े हैं, नौ पॉइंट तीन परसेंट जो है बिलियनर्स की आबादी बढ़ी हुई है। चलिए अगला क्वेश्चन है, यहां पर एक अपॉइंटमेंट है यश राज फिल्म, समझ रहे हो? यश राज फिल्म आप लोगों ने देखा होगा, बहुत सारी फिल्म है, कुछ कुछ होता है, एक मूवी का नाम है कुछ कुछ होता है, समझ रहे हो कि नहीं? लड़कियां बहुत पसंद करती, मालूम है कि नहीं? दीप दीप बोल रही थी सर हमको बहुत पसंद है। तो यश राज फिल्म जिसने बहुत सारी फिल्म बनाई है उनके सी ई ओ यहां पर बनाए गए, जिनका नाम है, क्या नाम है इनका भाई? इनका नाम है हमारे अक्षय विधानी। अक्षय विधानी जो है ये सी ई ओ बनाए गए यश राज फिल्म्स के। याद रखिएगा भाई, ये हमारे बहुत सारी मूवियां यार तुम लोगों ने बहुत सारी देखी भी होंगी। कौन सी तुम लोगों को यश राज मूवी की बैनर की मूवी पसंद है, जरा बताते चलो यार। कुछ कुछ होता है उन्हीं की ना, दिल तो पागल है, देखो कैप्टन दा सर दिल तो पागल है, और कौन सी है भाई? तो ऐसी मूवीज है। अक्षय वधानी जो है इनके सी ई ओ बनाए गए। एक और क्वेश्चन आता है, Third edition of N I C tech conclave inaugurated in New Delhi. Ashwini Vaishnaw ji ने यहां पर हमारे N I C take conclave की शुरुआत की है। अश्विनी वैष्णव हमारे देश के कम्युनिकेशन और I T minister है, साथ ही साथ रेल मंत्रालय इनके पास दिया गया है। तो इन्होंने शुरुआत की किसकी, हमारे एन आई सी टेक कॉन्क्लेव की, जो कि दिल्ली के हमारे विज्ञान भवन में शुरू हुआ है। एम ओ डी, एम ओ डी का फुल फॉर्म कभी भी आ जाएगा तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ठोका जाएगा। तो यहाँ पर principal approval for four project, हमारे यहाँ पर चार प्रोजेक्ट जो है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने यहाँ पे शुरू किया हुआ है, जिसमें हमारे मैक वन और मैक टू यहाँ पर शामिल किए जा रहे हैं और ये चारों प्रोजेक्ट को डिटेल में आगे हम लोग बात करेंगे। Himachal Pradesh government set up a panel to restore the old pension scheme. यहां पर जो हमारे सी एम साहब है हिमाचल प्रदेश के जयराम ठाकुर साहब, उन्होंने जो हमारे ओल्ड पेंशन स्कीम है उसको दोबारा से बहाल करने के लिए कमेटी बनाई और उसके चेयरमैन भी बनाए। तो ये हमारी जो ओल्ड पेंशन स्कीम है इसको यहाँ पर राज्यों के, हमारे राज्य के जो कर्मचारी हैं उनके लिए क्या किया जा रहा है, वापस से कमेटी बनाई और उसके लिए एक हमारे चेयरमैन भी ठोके हैं, उनके ऊपर भी डिटेल में बात करेंगे। यहां पर एक क्वेश्चन आता है कि National Commission for Protection of Child Rights in collaboration with the Narcotics Control Bureau, इनके बीच में एक क्या हुआ है, एक रिव्यू कंसल्ट हुआ है, जिससे कि हमारे जो बच्चे एक ताजा रिपोर्ट के अनुसार बहुत तेजी से हमारे किसकी तरफ जा रहे हैं, नशे की तरफ जा रहे हैं। भाई साहब एक बहुत बड़े एक्टर है हमारे देश के, उनके बच्चे को पकड़ा गया था ड्रग्स लेकर के, कुछ कुछ ग्राम का ड्रग्स लेकर के जा रहे थे। तो ऐसे हमारे देश के बहुत सारे बच्चे जो है वो नारकोटिक्स की तरफ जा रहे हैं। तो यहाँ पर children and right children right protection हमारे इंडिया का है, National Commission for Protection of Children and Right, इन दोनों के बीच में रिव्यू किया जा रहा है कि किस तरीके से सिचुएशन को दूर किया जाएगा। इसके ऊपर भी हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं, ठीक है ना। <coughs> आता है पेटीएम। भाई साहब हमारे यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा कि आ, रेलवे स्टेशन पर <coughs> एक वो होती है टिकट निकालने वाली विंडो होती है, जनरल टिकट निकालने के लिए, उसने टाई अप किया है पेटीएम के साथ, ठीक है ना। प्लेटफॉर्म अगर आपको टिकट निकालना है तो I R C T C ने पेटीएम के साथ टाई अप किया हुआ है, आप वहां पर जाकर के पेटीएम के जरिए टिकट प्लेटफॉर्म निकाल सकते हैं। लेकिन भाई प्लेटफॉर्म टिकट भी बड़ा महंगा हो गया है, मैं पता नहीं यार पचास रुपए का कि साठ रुपए का हो गया। अभी मैं कुछ दिनों पहले गया था, मेरी सिस्टर आ रही थी तो मैं प्लेटफॉर्म टिकट निकालने के लिए गया कानपुर में, भाई पचास से साठ रुपए प्लेटफॉर्म टिकट। और हम जब कॉलेज में पढ़ा करते थे तो दिल्ली से लेकर के कानपुर तक का किराया होता था सौ रुपए। बताइए दिल्ली से कानपुर आप सौ रुपए में पहुंच जाते हैं और आपके प्लेटफॉर्म टिकट का किराया। तो अब यहाँ पे टाई अप कर रही है पेटीएम के साथ I R C T C ने, अनरिजर्व्ड एंड प्लेटफॉर्म टिकट्स जो वेंडिंग मशीन होती है आप वहां से पेटीएम से निकाल सकते हैं। तो बढ़िया यहाँ पे एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन है। रेलवे वालों जरा देख लेंगे इस क्वेश्चन को, एस एस सी वाले तो यहाँ चौका चौका छक्का मारी रहे।
तो गाइज ये थी हमारी इंपॉर्टेंट हेडलाइंस जो हम लोग यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सोच रहे छह बच्चे और आ जाए तो चार सौ हो जाएंगे, तो वो छह बच्चे आप ही हैं। तो गाइज आज हेडलाइंस कम है लेकिन current affairs डिटेल में यहाँ पे बहुत सारे बहुत सारा डिटेल में, और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे उनके से संबंधित स्टैटिक फैक्ट की। तो एक बार जल्दी से फिर से शुरू करेंगे, जय हिंद की शुरुआत करेंगे। और यहाँ पर हमारे कंप्यूटर जी ने बोला है कि स्टूडियो में कुछ भी खाना और पीना सख्त मना है। ये कंप्यूटर जी के हमारे निर्देश है और यहाँ पे लगा दिया गया हमारे सामने कि drinking and eating is not allow in studios. देखिए कंप्यूटर जी का सख्त आदेश है, हमारे नहीं कि नहीं। तो यहाँ पे बिल्कुल कुछ भी खाना भी नहीं है, कुछ भी पीना भी नहीं है, ना पानी पीना है, ना खाना खाना है, ना चाय पीना है, ना कॉफी पीना है। ये हमारे कंप्यूटर जी का आदेश है। तो हमने कंप्यूटर जी से पूछा क्यों ऐसा करना जरूरी है स्टूडियोज में, तो उन्होंने बोला कि जो हमारे स्टूडियोज हैं ये पूरी तरीके से सील पैक है और गलती से यहाँ पे कोई चीज गिर जाती है तो चींटियां आ तो जाएंगी लेकिन जा नहीं पाएंगी, जिसकी वजह से फिर उन वो चींटी का चींटा भी आ जाएगा और उनका परिवार पूरा यहाँ पे बड़ा हो जाएगा और यहाँ पे फिर दिक्कत हो जाएगी। तो यही रीजन है जिसकी वजह से यहाँ पर ये हमारा ये लगाया गया नोटिस और हमारी आंखों के सामने ये दिख रहा है। <coughs> तो भैया हम कुछ खाएंगे पिएंगे नहीं, सिर्फ सांस लेंगे। चलिए आगे की तरफ चलते। पहला हमारा पास क्वेश्चन आता है, नैरोबी में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा में राष्ट्रों को सर्वसम्मति सर्वसम्मति से किस वर्ष तक कानूनी रूप से बाध्यकारी प्लास्टिक संधि पर बातचीत और अंतिम रूप देने के लिए एक समिति बनाने पर व्यक्त की है। तो प्लास्टिक को लेकर के, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन को लेकर के जो हमारे समिति बनाने के लिए बात की गई है वो कौन से साल तक है? चौबीस, पच्चीस, छब्बीस या तेईस? क्या होना चाहिए यहाँ पे सही जवाब? तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए दो हज़ार चौबीस तक ये हमारी कमेटी प्लास्टिक संधि को बनाने के लिए यहाँ पर बात की गई है। केन्या में हमारे क्या है, तो केन्या आप लोग देखेंगे इसकी कैपिटल हमारी क्या है, नैरोबी है, और यहीं पर हमारा यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम का हेड ऑफिस है। क्या यहाँ पर यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम का हेड ऑफिस आपको केन्या में देखने को मिलेगा, नैरोबी में। ठीक है ना भाई। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो गाइज यहाँ पर यू एन एस सी के जो हमारे पांच परमानेंट मेंबर है उनको याद करने की ट्रिक यहाँ पे कंप्यूटर जी बता रहे हैं। फ्रांस, रसिया, अमेरिका, चाइना और इंग्लैंड। मतलब फ्रांस से आप याद कर सकते हो, एफ से फ्रांस हो गया, आर से रसिया हो गया, ए से अमेरिका हो गया, चाइना <laughs> हो गया और इंग्लैंड हो गया। तो हमारे ये पांच हमारे यू एन एस सी के <coughs> यू एन एस सी के क्या है, हमारे पांच जो है ये परमानेंट मेंबर है और दस नॉन परमानेंट मेंबर है जो हर दो साल के लिए चुने जाते हैं, हर दो साल के लिए परमानेंट, इनके पास वीटो पावर होती है। चलिए आगे की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है मार्च दो हज़ार बाईस में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया, important question, G O C of spear corps के हमारे कौन बने हैं? जीओसी स्पीयर कॉर्प्स के जनरल ऑफिसर कमांडिंग, इसका मतलब है general officer commanding spear corps के कौन बने हैं?
तो यहां पर लेफ्टिनेंट जनरल आर सी तिवारी है, लेफ्टिनेंट जनरल जे पी मैथ्यू है, लेफ्टिनेंट गुरिपाल सिंह है, लेफ्टिनेंट हमारे जनरल योगेंद्र डिमरी है। तो यहां पर जनता बोलेगा सर सही उत्तर होना चाहिए। देखिए स्पीयर का मतलब होता है क्या, हमारे जो भाला होता है। तो हमारे यहाँ पे अलग अलग यूनिट है, स्वार्ड कमांड है, हमारे यहाँ पे एक राजपूना राजपूताना रेंज है जो सबसे पुरानी हमारी हाँ बोल सकते हैं कि यूनिट है, सबसे पुरानी है यूनिट। उनकी मूछें बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, मूछें बहुत बड़ी बड़ी होती है। वैसे ही हमारे यहाँ पर एक स्पीयर कॉर्प्स है हमारी आर्मी में, जिसके हमारे कमांडिंग चीफ ऑफिसर बनाए गए हैं। जनता यहाँ पर देखेंगे तो Tiwari ji, general lieutenant general R C Tiwari जो है वो इसके हमारे जनरल कमांडिंग ऑफिसर बनाए गए। ये देखिए, ये भाई साहब तिवारी जी हैं, है ना, और बड़े मुस्कुरा भी रहे हैं क्योंकि भैया इतने जाबाज हैं कि आंखें आंखों में अगर आंखें डाल दे तो समझ लो कलेजा निकल जाता है दुश्मन का। तो इनको बनाया गया यहाँ पे। तो lieutenant general R C Tiwari ji को स्पीयर कोर के जनरल ऑफिसर कमांडिंग का पद दिया गया है। Lieutenant general R C Tiwari spear corps के जनरल ऑफिसर कमांडिंग के रूप में पद ग्रहण करने वाले हैं। वो अति विशिष्ट सेवा मेडल और सेवा मेडल से सम्मानित है ऑलरेडी। ये लेफ्टिनेंट जनरल जे पी मैथ्यू को रिप्लेस करने वाले, किसके? जे पी मैथ्यू साहब को ये रिप्लेस करने वाले हैं। गाइस अच्छा एक बात बताइए, हमारे रतन टाटा की जो आत्मकथा है उसको कौन लिख रहा है? जल्दी से बताना, एक रैंडम क्वेश्चन मेरे दिमाग में आ गया है। आपको बताना है कि रतन टाटा की जो नवंबर दो हज़ार बाईस में मोस्ट अवेटेड बायोग्राफी आने वाली है वो कौन लिख रहे हैं? देखें सबसे पहले जवाब कौन देगा, देखें कौन है जो सबसे पहले जवाब देगा। चलिए, तो यहां पर जनता बोल रही है कि सर सही जवाब होना चाहिए आर्यन, छाया, आरती, सानिया, यहां पे सबको ये जवान में मुंह पे रटा होना चाहिए। तो यहां पर जनता बोल रही है सर मैथ्यू का नाम देखकर क्या आपको याद आया क्या? तो यहां पर सही जवाब है थॉमस मैथ्यू। अंकित ने जवाब, कैप्टन मॉर्गन ने, है ना। यहां पे याद रखिएगा थॉमस मैथ्यू या जेम्स मैथ्यू भी याद है तो भी चल जाएगा विमल, हमको बस याद रहना चाहिए मैथ्यू। तो रतन टाटा की जो हमारी फेमस किताब है जो आने वाली है वो थॉमस मैथ्यू लिख रहे हैं, तो जे पी मैथ्यू से हमको याद रखना आने वाला क्वेश्चन है। इससे पहले वो ये जो हमारे थे तिवारी जी, ये दक्षिण पश्चिम कमान के चीफ ऑफ स्टाफ थे, अब इनको स्पीयर कमान का हमारा बना दिया गया है। अब दोस्तों यहां पर एक और है, यार ये क्वेश्चन नहीं करेंगे। <coughs> चलिए, विश्व वन्य जीव दिवस आप लोगों ने कल बताया था sir, world wild life day है कल, आप लोगों ने बताया था ना सर तीन तारीख है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे है कल, ठीक है ना। <coughs> अच्छा एक बात बताइए, थीम क्या था? थीम क्या था याद है तुम लोगों को? कहीं तो पढ़ाई होगा कल। <coughs> बताओ इनमें से क्या थीम था? <coughs> जनता बोले सर थीम की अगर आप बात करेंगे, हाँ हम थीम की बात करें भाई, तो थीम की हम लोग बात करेंगे रिकवरी की स्पीसीज फॉर इकोसिस्टम, यही है ना भाई, चार नंबर। क्यों जनता यही लग रहा है ना भैया, एग्जाम में पूछा जाएगा ये world wild life, S S C में भैया वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ ही आता है, समझ रहे हो कि नहीं? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ और इससे रिलेटेड जितने भी हमारे बायोडाइवर्सिटीज हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, आने वाला क्वेश्चन है। तीन हमारे मार्च को हुआ था, recovering key species for ecosystem, ये इस बार का थीम है। ये देखो यहाँ पर वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ तीन मार्च को हमारा सेलिब्रेट किया गया और ये इसका लोगो था। ये देख रहे हो, ये शेर है कि हमारी लोमड़ी है, समझ में नहीं आ रहा है। Recovering key species for the ecosystem restoration, ये इस बार का थीम है, याद कर लो, आने वाला। लिख दूं क्या यहाँ पे, आने वाला है ये प्रश्न, ठीक है बाबू, आने वाला है ना। चलिए आगे चलते हैं। तो यहां पर हमारे संयुक्त राष्ट्र महासभा ने बीस दिसंबर दो हज़ार तेरह को, कब ये शुरू किया गया? दो हज़ार तेरह से। अगर भूल गए, क्योंकि मेरे वाइफ के एग्जाम में ये आया था कि हमारा जो ह्यूमन राइट जो डे है वो कब से सेलिब्रेट किया जाता है, ये क्वेश्चन आया था और उनका आठ तारीख को इंटरव्यू है I B P S S O का। मैंने तुम लोगों से बोला था ना तेरह तारीख को कि देखिएगा वो इंटरव्यू तक जाएंगे। अब देखो यहां तक पहुंच गए, प्री निकाला, मेंस निकाला। तो उनके में यह प्रश्न पूछा गया था कि ह्यूमन राइट डे को कब सेलिब्रेट करते हैं, तो वहां पे आपसे पूछेगा वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे का थीम क्या है, कब से सेलिब्रेट करते हैं, कौन से सेशन में मनाया गया था, तो अड़सठ सेशन से इसको बोला गया था, दो हज़ार तेरह से तेरह से सेलिब्रेट करते हैं। और आपको यह भी याद रखना है कि यहां पर हम लोग आठ हज़ार से ज्यादा संकटग्रस्त जातियों को बचाने के लिए यह हमारा प्रोग्राम चलाया जा रहा है। इसका विषय वस्तु है recovering of species and ecosystem restoration. समझ गए कि नहीं भाई? <clears throat> समझ गए कि नहीं? यहां तक सभी को बात क्लियर है? कर लोगे कि छोड़ के आओगे सर हमसे नहीं बनेगा एग्जाम में, हम नहीं कर पाएंगे, है? अच्छा एक बात बताइए सर मुझे प्लीज, अरे भैया तुम आरती, तुम्हारा सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा, तुम्हारा एग्जाम कौन सा है पहले तो ये बता देना कमेंट बॉक्स में, यहाँ पे नहीं चैट में नहीं, कमेंट में बता देना। चलिए दोस्तों, तो यहां से हमको ये सारी की सारी चीजें दिमाग में रखनी है। अब जाते जाते मुझे बता दो हमारा आई you C N का हेडक्वार्टर कहां पे है? आई you C N का जो हेडक्वार्टर है वो कहां पे है? जल्दी से जितने भी बच्चे सभी को बताना है आई you C N का हेडक्वार्टर कहां पे है। <coughs> International International Union for Conservation of Nature, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ग्लैंड स्विट्जरलैंड। यही तो हम चाहते हैं कि यही तुम लोग इस तरीके से जवाब दो। International Union for Conservation of Nature, ये ग्लैंड में इसका हेडक्वार्टर है, ग्लैंड स्विट्जरलैंड। जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही है। एनवायरमेंटल प्रोग्राम का हेडक्वार्टर कहां है? यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम का। ठोकते चलो यार, तुम लोग ठोक ही नहीं रहो। यहाँ पे आई you C N का ग्लैंड में, यू एन हमारा जो यू एन ई पी का हेडक्वार्टर है, मतलब यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम का नैरोबी में। यार अभी बताया था थोड़ी देर पहले, नैरोबी कहां पर है? केन्या में। कर लोगे ना भाई यार, बोल ही नहीं रहे कि सर हम कर पाएंगे, कि सर हमसे नहीं हो पाएगा, एग्जाम में हमारे जो हाथ पैर ठंडे पड़ जाएंगे, ऐसा होने वाला है क्या? है? नहीं नहीं, कोलंगी में तो हमारे नहीं नहीं <laughs> इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर है कोलंगी में। <coughs> चलिए यहां पे एक और क्वेश्चन आ गया, हमारे यहां पर चाइल्ड राइट प्रोटेक्शन एक्ट और नारकोटिक्स ने मिलकर के हमारे क्या शुरू किया, एक संयुक्त कार्य शुरू किया जिसका नाम है रोल आउट एक्शन प्लान, जिससे कि वो बच्चों को नार जो ड्रग्स है उसको लेने के लिए क्या करेंगे, उनको रोकेंगे। कितने डिस्ट्रिक्ट में शुरू किया जा रहा है, कितने डिस्ट्रिक्ट में कार्यक्रम शुरू किया जा रहा है? तीन सौ, तीन सौ चवालीस, दो सौ बहत्तर, दो सौ चवालीस। सर ने प्रश्न पूछा है कि हमारे जो बच्चे हैं जो ड्रग्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, है ना, उनको रोकने के लिए ये प्रोग्राम रोल आउट किया जा रहा है, जिसका जिसको हमारे चाइल्ड राइट और हमारे नारकोटिक्स के द्वारा ये किया जाएगा। कितने? तो दो सौ बहत्तर लग रहा है भाई, दो सौ बहत्तर जनता को लग रहा है, हमने यहाँ पे रोकना नहीं है, दो सौ बहत्तर बिल्कुल सही जवाब है। तो ये देखिए हमारा नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो दिल्ली में हेड ऑफिस है, National Commission for Protection of Child Rights ये भी दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, एन पी सी आर। और इन दोनों ने क्या किया, टाई अप किया और बताया कि हम लोग जो है दो मार्च दो हज़ार बाईस से हम अपने देश के जो बच्चे हैं उनको ड्रग्स लेने के लिए या गलत रास्ते पे जाने के लिए दो सौ बहत्तर जिलों में ये प्रोग्राम का आयोजन कर रहे हैं। ये भी हमको याद रखना है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, प्रवासी और स्वदेश में लौटने वालों और उनके पुनर्वास के लिए हमारे यहां पर किस अवधि तक जो है वो टाइम पीरियड दिया गया है कि हम इनको पूरी तरीके से सेटल कर देंगे। गाइज इसका नाम है हमारे अंडर अम्ब्रेला स्कीम के तहत क्या किया जा रहा है। हमारे यहाँ पर बहुत सारे लोग जो है अलग अलग जगहों पे फंस गए, जैसे कि कुछ लोग जो है अमेरिका में, कुछ लोग जो है वो हमारे देखा कि अभी यूक्रेन में, कुछ लोग वुहान में। तो अब उनको वापस से रीसेटल करके इंडिया में ला करके इनको माइग्रेंट्स को सेटल करने का जो काम है वो कौन से तक में जिम्मेदारी ली गई है। तो यहाँ पर जनता बोले सर ऑप्शन होना चाहिए दो हज़ार इक्कीस बाईस से पच्चीस छब्बीस तक ये टारगेट लिया गया है, जिसको अम्ब्रेला स्कीम के तहत हम जितने भी हमारे देश में रिहेबिटेड और माइग्रेंट आ रहे हैं उनको पूरी तरीके से सेटल करने वाले हैं। तो प्रवासी भारतीय दिवस हर साल नौ जनवरी को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? तो भैया पूरी जनता को पता है कि उन्नीस सौ पंद्रह में गांधी जी अफ्रीका से भारत में आए थे उन्नीस सौ पंद्रह में, और दो हज़ार तीन से इसको मनाने का घोषणा की गई। अटल बिहारी गवर्नमेंट ने गांधी जी के आने के दिन को प्रवासी भारतीय दिवस या एन आर आई डे के नाम से बनाने की घोषणा कर दी। बात समझ में आई कि नहीं? तो यहां पर उनको सेटल करने के लिए जो हमारा टारगेट लिया गया है दो हज़ार इक्कीस बाईस, मतलब इस साल से लेकर के और हमारा जो है ये आने वाला पच्चीस छब्बीस है, ये इनका टारगेट है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहां पर आता है क्या, तीन मार्च को एन आई सी टेक कॉन्क्लेव का उद्घाटन किसने किया है? एन आई सी टेक कॉन्क्लेव का उद्घाटन अश्विनी वैष्णव है, पीयूष गोयल जी हैं, नितिन गडकरी हैं या अनुराग ठाकुर है? बताइए क्या होना चाहिए, जल्दी से जनता को जवाब देना है। <coughs> एन आई सी टेक कॉन्क्लेव का उद्घाटन इनमें से किसने किया है? <coughs> बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे जनता बोली सर अश्विनी वैष्णव होना चाहिए, अश्विनी वैष्णव। <clears throat> तो अश्विनी वैष्णव सबसे पहले हमारे देश के I T है ना, I T का मतलब होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कम्युनिकेशन मिनिस्टर, साथ ही साथ रेलवे मिनिस्ट्री भी इनके पास है और ये राज्यसभा के मेंबर है। बेटा कहाँ के मेंबर है? राज्यसभा के मेंबर हैं। कहाँ से बेटा? उड़ीसा से। बाबू कहाँ के हैं? उड़ीसा से मेंबर है राज्यसभा के। इन्होंने हमारे दिल्ली के विज्ञान भवन में एन आई सी टेक कॉन्क्लेव की शुरुआत की है। आपको याद रखना है, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी एग्जाम में मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है पूछी जा सकती है। जितने भी नए नेता बने, मैं नए लौंडे बोल रहा था, नए नेता जितने भी बने हुए हैं, नेता का मतलब है नए मिनिस्टर बने हुए हैं, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी दिमाग में रख करके जाना है, नहीं तो बेटा गैला, समझ रहा हो कि नहीं। तो यहां पर अश्विनी वैष्णव जो है ये I T communication और रेलवे मिनिस्टर है। खूब हम लोगों ने ट्वीट लगा करके अश्विनी वैष्णव ये ये हमारे कहाँ के, उड़ीसा से राज्यसभा के मेंबर है। अब इनके पास बड़ी जिम्मेदारियां हैं। पहले ही आते आते इन्होंने काफी सारे आंदोलन का सामना किया है। ये हमारे ब्यूरोक्रेट्स रह चुके हैं, जल्दी हार मानने वाले नहीं है, है ना। इनका खून बहुत जो है वो गर्म है। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे तो सबसे पहले एन आई सी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर, इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। बहुत बढ़िया है भाई, यहाँ पे कंप्यूटर ने बड़ी अच्छी इमेज लगा दी है। तीन मार्च दो हज़ार बाईस को संचार, आपको सभी को पता है, अश्विनी वैष्णव है, इन्होंने हमारे राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के द्वारा इस आयोजन की शुरुआत की है। डिजिटल सरकार ने अगली पीढ़ी की, ये हमारी टेक्निक है, इसके ऊपर ये काम करना, next generation technology for digital India, ये हमारे इस बार का थीम है, ठीक है ना। Next generation technology for digital India, ये इस बार का थीम है, याद रखना है ये आपको। और ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे हमारे डिजिटल को बढ़ावा जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, हमारे व्यापार में अगले चरण को बढ़ावा देने के लिए गूगल क्लाउड के साथ किसने गूगल क्लाउड के साथ किसने टाई अप किया हुआ है अपने व्यापार को नेक्स्ट लेवल पर लेकर के जाने के लिए? टाटा मोटर्स है, हीरो मोटोकॉर्प है, महिंद्रा ग्रुप है, या बजाज ऑटो है, या टी वी एस मोटर है? जल्दी से बताइए क्या होना चाहिए। किसने गूगल क्लाउड के साथ पार्टनरशिप की है, है ना, digital transformation strategy to fuel to the next phase. तो यहां पर जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए महिंद्रा ग्रुप्स। महिंद्रा ग्रुप्स जितने लोग बोल रहे हैं हमारे यहाँ पे देखिए महिंद्रा साहब आ जाएंगे। तो यहाँ पे हमारे आनंद महिंद्रा साहब जी हैं, सभी लोग इनके बारे में जानते होंगे, काफी एक्टिव रहते हैं। ये भी जो है ये ट्विटर पे काफी एक्टिव रहते हैं, आप इनको फॉलो कर सकते हैं, है ना। कुछ ऐसे लोग हैं जिनको हमको फॉलो करना चाहिए, उनमें से एक आनंद महिंद्रा भी हैं और ये ये भी लोगों की प्रोफाइल देखते हैं। भाई साहब हमने एक बिहार का या कहीं का एक हमारे भाई साहब थे, उन्होंने अपने घर के छत पर कोई अपनी बहुत पुरानी महिंद्रा की गाड़ी रखवा दी, तो उनसे बड़े इंप्रेस हो गए, उनकी उन्होंने प्रोफाइल देखी और इंप्रेस हो गए, तो उनको उनको उन्होंने महिंद्रा की नई गाड़ी भिजवाई थी। तो ये यहाँ पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम को संबोधित कर रहे हैं आनंद महिंद्रा जी, और इसका हेडक्वार्टर तुम लोग जो बता रहे थे ना कोलंगी में, ये हेडक्वार्टर कोलंगी हमारा स्विट्जरलैंड में।
तो महिंद्रा ग्रुप ने अपने अगले चरण के व्यवसाय को विकास देने के लिए हमारे डिजिटल परिवर्तन रणनीति हिस्से में गूगल क्लाउड के साथ जो है भागीदारी की है, जिससे वो महिंद्रा ग्रुप के डिजिटल डेटा क्लाउड सेंटर और एक्सीलेंस में आ, क्या करेंगे, समझौता करेंगे, आ, जिसे महिंद्रा डिजिटल इंजन बोला जाएगा। महिंद्रा डिजिटल इंजन, जिसमें उनके सारे के सारे जितने भी हमारे डेटा है वो जाकर स्टोर कर सकते हैं। तो ये आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, लेकिन अगले क्वेश्चन को जाने से पहले मैं चाहता हूं यार कम से कम चार सौ अस्सी हो जाए। हम लोग उतनी देर से चार सौ साठ चार सौ सत्तर पे खेल रहे, छोटे छोटे से टारगेट लेते हैं, और जितने भी नए बच्चे आए होंगे ना वो यहाँ पर अगर टिक के बैटिंग करेंगे तो चार सौ अस्सी हो जाएंगे। जल्दी से सभी लोग, यार तुम लोगों को चाहिए कि नहीं, पांच तारीख को, पांच मार्च को पूरे मार्च का नहीं पूरे फरवरी का रिवीजन चाहिए ना यार, एक बार जल्दी से सभी लोग हो जाते हैं चार सौ अस्सी, बोलेंगे कुछ नहीं। अगला क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर साहब हैं जयराम ठाकुर, है ना, चुनाव भी चल रहा है वहां पे, यहां पे आपको बताना है कि ओल्ड पेंशन स्कीम को वापस से रिस्टोर कर रहे हैं, वापस से शुरू कर रहे हैं, और उस कमेटी के चेयरमैन कौन बनाए गए? महेंद्र सिंह है, सुरेश भारद्वाज है, अभिनव कुमार है या राम सुभाग सिंह है। <clears throat> बहुत बढ़िया। तो यहां पर आपके दोस्त आपसे ये इल्तिजा कर रहे हैं जितने भी नए बच्चे हैं कि कृपया आप सभी लोग टिक करके बैटिंग करें। ये सभी लोगों से इल्तिजा की जा रही है, है ना। तो जल्दी से सभी लोग टिक करके बैटिंग करेंगे तो हम लोग चार सौ अस्सी हो जाएंगे। ये आपके दोस्तों की बात आ रही है, हम नहीं बोल रहे कुछ भी। तो यहां पर जनता बोली है सर राम सुभाग सिंह को हमारे हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री साहब ने क्या कर दिया है, हमारे ये कमेटी बनाई है जिससे कि वो पुरानी पेंशन व्यवस्था है उसको वापस से लेकर के आएंगे। ये राम सुभाग जी हैं। अब गाइस हिमाचल प्रदेश के बारे में हम लोग बहुत सारी बातें करने वाले हैं, लेकिन पहले इसको समझते हैं। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर साहब है, इन्होंने पुरानी पेंशन योजना के लिए एक समिति का गठन किया जिसके हमारे जो अध्यक्ष होंगे वो मुख्य सचिव राम सुभाष जी होंगे। ये हमारे जो देश की सरकारी कर्मचारियों को पुरानी पेंशन योजना थी उसको एक अप्रैल दो हज़ार चार से बंद कर दिया गया था, लेकिन वापस से इसको रिस्टोर किया जा रहा है और एन पी एस शुरुआत की जा रही है, नेशनल हमारे पेंशन जो स्कीम है उसकी शुरुआत की जा रही है। तो अब यहाँ पे वापस से रिस्टोर किया जा रहा है इस हमारे स्कीम को और उसके चेयरमैन बनाया गया राम सुभाग सिंह। अब हिमाचल प्रदेश की बात कर लेते हैं। हिमाचल प्रदेश देखिए, हिमाचल प्रदेश सबसे पहले तो आपका जम्मू कश्मीर से नीचे की तरफ आपको यहां पर दिखाई देगा। अब यहां पर हमारे जो नेशनल पार्क है, आप सभी को याद होगा मैंने आपको बताया था, इंदर जब कहां पर गया, जम्मू कश्मीर जाता है तो वहां पे प्रीपेड सिम काम नहीं करते, तो इंदर ने पिन से, आजकल मोबाइल को सिम कार्ड निकालने के लिए पिन का इस्तेमाल होता है, इंदर ने पिन से किसको निकाल करके, सिम कार्ड को निकाल करके यहां पर एक गंगा बहती जिसका नाम है खीर गंगा, एक नदी बहती जिसका नाम है खीर गंगा, खीर गंगा में क्या कर दिया, फेंक दिया, खीर गंगा में फेंक दिया। तो यहां पर देखेंगे इंदर कला नेशनल पार्क, अगर पूछा गया इंदर किला नेशनल पार्क कहां पे है, हिमाचल प्रदेश। आपसे बोला गया पिन वैली नेशनल पार्क कहां पे है, तो पिन वैली नेशनल पार्क भी यहां पे है।
सिमली पाल नहीं है, सिमली बार है ये नेशनल पार्क। सिमलीपाल कहां पर है? उड़ीसा में, हमारा हिमाचल प्रदेश। खीर गंगा नेशनल पार्क कहां पे? हिमाचल प्रदेश। और एक और नेशनल पार्क है जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिसका नाम है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क। क्या नाम है? Great Himalayan national park. तो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहां पे है? हिमाचल प्रदेश में। तो भैया याद हो जाएगा, इंदर किला, पिन वैली, सिमलीपाल, हमारा खीर गंगा और ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क सारे के सारे यहां पर है। अब कंप्यूटर जी ने यहां पर कुछ पासेस के नाम लिख रखे हैं। देखो ये पासेस हैं, मतलब दो पर्वतों के जो बीच का रास्ता है उसको पासेस बोलते हैं। अभी आप लोगों ने कुछ दिनों पहले पढ़ा था अटल टनल के बारे में <laughs> तो ये रोहतांग पास है, ये रोहतांग पास है जो कि हिमाचल प्रदेश को हमसे किससे कनेक्ट करती है? हिमाचल प्रदेश को कनेक्ट करती है हमारे लद्दाख से, मतलब लेह से कनेक्ट करती है। यहां पर आप देख सकते हैं, तो हिमाचल प्रदेश को लेह से कनेक्ट करती है। <laughs> यहां पर आप मनाली अगर पूछा जाएगा, मनाली को लेह से कौन कनेक्ट करता है? एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, मनाली को लेह से कौन कनेक्ट करता है? रोहतांग पास। कौन कनेक्ट करता है? यार बोल ही नहीं रहे हो तुम लोग, रोहतांग पास। और यहीं से एक नदी निकलती है जिसका नाम है हमारा व्यास नदी। ये कौन सी रिवर है? व्यास रिवर यहां से निकलती है, जो इंडिया से निकलने वाली और इंडिया में खत्म होने वाली ये रिवर है। इंडिया से निकलती है और इंडिया में खत्म होती है, जिसका नाम है व्यास नदी। और इसी के ऊपर एक डैम बना हुआ है जिसका नाम है हमारा कौन सा? पोंग डैम, जिसको हम लोग महाराणा प्रताप डैम भी बोलते हैं। देखो पोंग कैसे लिखा है, पोंग डैम यहाँ पे बना हुआ है, इसी को हम लोग महाराणा प्रताप डैम भी बोलते हैं। अब गाइज यहां पे आपको दिख रहा होगा दूसरा सिपकीला पास, बिल्कुल तिब्बत और इंडिया के बॉर्डर पर दिख रहा है ना, सिपकीला पास। गाइज यहां से एक नदी हिंदुस्तान में प्रवेश करती है जिसका नाम है सतलज। सतलज नदी यहां से हिंदुस्तान में प्रवेश करती है और पंजाब में जाकर के ये जगह का नाम है हरिके बैराज। क्या नाम है? हरिके बैराज। यहां पर यह ब्यास नदी इसमें आकर के मिल जाती है। तो रोहतांग पास से निकलती है ब्यास नदी और हरिके बैराज में जाकर के ये नदी किसमें? सतलज नदी में मिल जाती है। और ये कहां से प्रवेश करी सतलज? एस से सतलज, एस से सिपकीला पास। और इसके ऊपर जो डैम बना हुआ है उसका नाम जरा देख लेंगे। इसके ऊपर जो डैम बना हुआ है हिमाचल प्रदेश और हमारे पंजाब में, उसका नाम है भाखड़ा नागल डैम। भाखड़ा नागल डैम सभी को पता होगा ये बात। अब गाइज यहाँ पे आता है बरालाचा पास, दिख रहा है बरालाचा पास। जब चुनाव आता है ना तो हमारे यहाँ के जो <clears throat> नेता लोग होते हैं बहुत लालच देते हैं, कहते हैं भैया तीन <clears throat> तीन लाख रोजगार हर साल देंगे, तीन लाख रोजगार सरकारी नौकरियों में हर साल और तीन करोड़ रोजगार प्राइवेट नौकरियों में हर साल देंगे, कंबल देंगे, बिजली फ्री करेंगे, लैपटॉप देंगे, टैबलेट देंगे, ये देंगे वो देंगे, वहां भेज देंगे वहां भेज देंगे। चुनाव आ गया, दुनिया भर के हमारे लालच दिया जाता है। हम लोग भी सोचते हैं यार वाकई में गवर्नमेंट यार ये जो है सुधर गई है, गवर्नमेंट जो है वो सुधर गई है। लेकिन जैसे ही चुनाव खत्म तो जैसे गधे के सींग से गधे के सर से सींग गायब हो जाती है, वैसे ये भी गायब हो जाते हैं। तो जब बड़ा लाचा मतलब बहुत लालच दिया जाता है तो यहां से एक नदी निकलती है जिसका नाम है चेनाब रिवर। क्या निकलती है? चेनाब। चे से चिनाब याद कर सकते हो, चिनाब याद कर सकते हो। और ये जम्मू कश्मीर में इस तरीके से जाकर के बहती है और ये पाकिस्तान में जाती है। तो चिनाब रिवर कहां से निकलती है? बरालाचा पास से निकलती है। और ये कनेक्ट करता है, ये पास हमारे किसको? मंडी को। मंडी को कनेक्ट करता है लेह से। अगर आपसे पूछा गया एग्जाम में मंडी को लेह से कौन कनेक्ट करता है हिमाचल प्रदेश में, तो उसका नाम है बरालाचा। तो मंडी में जब जाते हैं तो वहां पे भी लालच बहुत आता है कि ये खरीद ले वो खरीद ले, तो इसको याद कर सकते हो। मंडी को लेह से कनेक्ट करता है बरालाचा पास। हो गया भैया हिमाचल प्रदेश के सारे के सारे पास। कौन सा? रोहतांग पास, यहीं पे अटल टनल है, सबसे ऊंची, पूरे वर्ल्ड की सबसे ऊंची टनल और सबसे लंबी टनल है। उसके बाद से यहाँ पे आता है हमारा बरालाचा पास, जो हमारे मंडी को लेह से कनेक्ट करता है और यहाँ से चिनाब नदी निकलती है। उसके बाद से सिपकीला पास आता है, सतलज नदी यहाँ से निकलती है, जो कि हमारे यहाँ पे ब्यास नदी को अपने में मिला लेती है। भैया कर लोगे कि छोड़ दोगे कि सर <clears throat> हम नहीं कर पाएंगे? कर लोगे भैया ये पासेस हिमाचल प्रदेश के, यहाँ के नेशनल पार्क कर लोगे? कर लोगे कि छोड़ के आओगे? नहीं सर हम नहीं कर पाएंगे हिमाचल प्रदेश के बारे में। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। <clears throat> सब कुछ है, जी I tag याद कर लो, कांगड़ा की पेंटिंग है ना, कुल्लू का साल और चंबा का रुमाल। चंबा से हमारी एक नदी निकलती है जिसका नाम है रावी नदी। रावी नदी कहां से निकलती है? चंबा से निकलती है। अरे बोलो भाई, बोल ही नहीं रहे सर हम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। कर लोगे भाई, हैं, हो जाएगा। चलो आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, यहां पर जो हमारे ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन होती है जिसको ए टी वी एम बोलते हैं, स्टेशनों पे रखी रहती है, धूल जमी जा रही है उस पर क्योंकि लोगों को इस्तेमाल करना ही नहीं आता है, है ना। तो आपको बताना है कि उससे जो टिकट, प्लेटफॉर्म टिकट और हमारे अनरिजर्व टिकट निकलेंगे, उसके लिए हमने किसके साथ टाई अप किया है? हमने नहीं, मेरे I R C T C ने किसके साथ टाई अप किया है? गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, अमेजन पे या फ्री रिचार्ज। क्या होना चाहिए सही जवाब? यार जल्दी से हम लोग चार सौ अस्सी पहुंच गए। अब यार छोटा सा टारगेट लेते हैं चार सौ पचानवे का, सिर्फ पंद्रह बच्चों की कमी है, चार सौ पंचानवे छोटा सा टारगेट है। तो यहां पर जनता बोले सर पेटीएम करो, ठीक है। तो ये हमारे विजय शंकर जी की कंपनी पेटीएम, जिसका हेडक्वार्टर नोएडा में है, ठीक है। विजय शंकर जी की ये कंपनी है और इसका हेडक्वार्टर कहां पे? नोएडा में है। नोएडा का नाम सुना है ना, Navin Okhla industrial development authority of India, ठीक है। नोएडा का फुल फॉर्म क्या होता है? Navin Navin Okhla industrial development authority of India, Noida में, दिल्ली के पास में। भैया ये यू पी का एरिया, यू पी में, लेकिन सारा का सारा फील दिल्ली वाला आता है, समझ रहे हो कि नहीं। तो नोएडा में इसका हेडक्वार्टर है पेटीएम का, और इसने हमारे I R C T के I R C T C के साथ मिलकर के टाई अप किया हुआ है।
तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो पेटीएम ने घोषणा की कि वो भारतीय रेलवे में खान पान और पर्यटन निगम I R C T C के साथ अपनी साझेदारी को विस्तार करेगा और स्वचालित जो हमारी वेंडिंग मशीन होती हैं जो आजकल धूल खा रही हैं, उसके माध्यम से ये अपनी डिजिटल टिकटिंग सेवाओं के को क्या करेगा, एक हमारा बूस्टअप देगा। पहली बार भारतीय रेलवे में यू पी आई के माध्यम से टिकट सेवाओं में डिजिटल भुगतान होगा। पहली बार पहली बार है कि वो हमारे I R C T C जो है वो यू पी आई सिस्टम को अपने यहाँ पर लागू कर रहा है। यू पी आई का फुल फॉर्म होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। क्या होता है full form? Unified payment interface, जिसको हमारे कौन N P C I L regulate करता है। ये इसका रेगुलेटिंग बॉडी है N P C I L. Unified payment interface के जरिए पहली बार I R C T C में टिकट काट सकते हैं। समझ रहे हो कि नहीं? ठीक है। अतुल कुमार पांडे जी का एक विचार आ रहा है, जरा उसके ऊपर ध्यान दे लीजिएगा। तो इसके लिए क्या करना है, आपको एक क्यू आर कोड आएगा, आपने टिकट बुक किया, हमको जाना है पटना से बक्सर, टिकट बुक किया, एक क्यू आर कोड आएगा, स्कैन करो उसको, पेटीएम हो जाएगा, टिकट निकल आएगा, लेकर के जेब में घूमिए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। सही है। तो यहाँ पर एक लड़का बोल रहा है कि सर हम पटना से बक्सर टिकट का करेंगे लेके जाके, बिना टिकटे के जाएंगे। अरे नहीं भैया, बिना टिकट के मत जाओ, टिकट लेकर के जाओ, ठीक है। चलिए, तो ये गाइज हमारे यहाँ पर ये सारी चीजें याद रखनी है, एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, समझ रहे हो कि नहीं। चलिए <laughs> अगला क्वेश्चन आ जाते हैं। रक्षा मंत्रालय ने दो हज़ार बीस की मैक वन, जो कि गवर्नमेंट हमारी फाइनेंशियल स्कीम है, के तहत कितनी परियोजनाओं को मंजूरी दी है कल? कितनी ऐसी हमारी योजनाएं हैं जिसको हमारे किसने रक्षा मंत्रालय ने मंजूरी दी है? यार आज पाँच सौ बच्चे अगर नहीं हुए ना तो यार मजा नहीं आएगा, सच बता रहे हैं यार। तुम ही लोग हो जो पाँच सौ बच्चे कर सकते हो, चार सौ अस्सी नब्बे पर पहुंच गए है ना। सेंचुरी यार जब लग जाती है तो मजा आ जाता है ना, जोश बना रहता है यार, सेंचुरी मार लेते हैं है ना, जैसे धोनी सेंचुरी मार देता है, सचिन मार देता है, कोहली मार देता है, युवराज मार देता है, कितना मजा आता है, सेंचुरी लग गई। बाकी खेलते तो सब अच्छा है, ठीक है। जल्दी से यहाँ पर सोलह बच्चों की कमी है, सिर्फ सोलह, वो तुम ही हो सकते हो। यहाँ पे जनता बोले सर चार जो है यहाँ पर हमारे योजनाएं हैं मैक वन के तहत जिनको हमारे रेगुलेट किया गया है। तो गाइज ये राजनाथ सिंह है, इनके बारे में सभी लोग जानते होंगे, ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर है, है ना, लखनऊ से चुनाव जीतते हैं, काफी बढ़िया है। <clears throat> ठीक है। तो यहां पर याद रखिएगा, रक्षा मंत्रालय ने रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया की मैक वन हमारी जो सरकारी वित्त पोषी योजनाएं हैं इसमें हमारे चार और मैक टू जो कि हमारे कौन सी है, ये हमारे बिजनेस पर्सन्स के द्वारा पोषित योजनाएं हैं, इसमें पांच परियोजनाओं को मंजूरी दे दी है, है ना। तो याद रखिएगा चार गवर्नमेंट के हमारे द्वारा और दो जो है ये हमारे इंडस्ट्रियल फंडेड का जो है योजनाएं शुरू की जा रही हैं, जो कि हमारे कल ये ये डिस्कशन लिया गया, ठीक है ना। चलिए तो गाइज यहाँ पे भारतीय वायुसेना के अपाचे हेलीकॉप्टर है, भारतीय वायुसेना का चिनूक हेलीकॉप्टर है, भारतीय वायुसेना का विमान रख रखाव है और भारतीय सेना के यांत्रिक बलों को एकीकृत करना है और भारतीय सेना के जो हमारे ऑटोमेटिक लड़ाकू वाहन है उसको भी रेगुलेट करना है। ये हमारे पांच मिशन है किसके, हमारे डिफेंस मिनिस्ट्री के। अच्छा एक क्वेश्चन आ रहा है, यश राज फिल्म के मुख्य सी ई ओ कौन बने हैं?
अक्षय विधानी है, आरोहण मल्होत्रा है, आनंद गुरनानी है या मनन मेहता है। लो तुम लोगों का फेवरेट क्वेश्चन आ गया, कुछ कुछ होता है, तुम लोग बोल रहे थे ना, तो बताइए भैया क्या होना चाहिए। यश राज फिल्म के जो है वो कौन बने हैं सी ई ओ? अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके अपने यहाँ पर प्रतिक्रिया जाहिर कर सकते हैं। <clears throat> तो यहाँ पर जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए, जितने लोग बोल रहे हैं सर सही जवाब होना चाहिए अक्षय वधानी। यहाँ पर यश राज फिल्म जो कि हमारी एक बहुत बड़ी फिल्म इंडस्ट्री का या फिल्म प्रोडक्शन कंपनी का नाम है, उसके हमारे सी ई ओ के तौर पर बनाए गए। काफी स्मार्ट लग रहे हैं भाई, ये मुंबई के रहने वाले होंगे पक्का है, मुंबई में ये लोग ऐसे जो है बन ठन के रहते हैं, समझ रहे हो कि नहीं। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो भारत के प्रमुख प्रोडक्शन हाउस यश राज फिल्म ने घोषणा की कि अक्षय विधानी को तुरंत प्रभाव से सी ई ओ नामित किया जा रहा है। अक्षय ने हाल में ही senior V P finance and business affairs and head of operations Y R F studios के रूप में काम किया था। ये सत्रह साल से वाई आर एफ से जुड़े हुए हैं, सत्रह साल से जुड़े हुए हैं बच्चों, याद रखिएगा। और ये हमारे देश के क्या बने हुए हैं, हमारे वाई आर एफ के अब सी ई ओ बन गए। कई सारे फिल्में प्रोड्यूस की हैं वाई आर एफ फिल्म्स ने, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। तो शिक्षा मंत्रालय हाल में ही आपको सभी को पता है शांति सिंह जे एन यू की हमारी कुलपति बनी है। दीपक दास के बाद सोनाली सिंह हमारे यहाँ की क्या बनी है, सी जे बनी हुई है। जे एन यू के कुलपति जगदीश कुमार जी को यू जी सी का चेयरमैन बनाया गया है। एस आर ग्लोबल के लिमिटेड के हमारे जो सी ई ओ बने हैं वो कौन बने, तो अनिल कुमार चौधरी जी बने। तो ये सारी चीजें <clears throat> याद रखनी, एग्जाम में पूछा जाने वाला, ठीक है ना। <clears throat> Knight Frank की लेटेस्ट एडिशन रिपोर्ट के अनुसार भारत की बिलियनर्स में रैंक कौन सी है? पहली है, दूसरी है, तीसरी है या चौथी है? बिलियनर्स जो हमारे यहां पर खरबपति हैं उसमें कौन सी रैंक है ऑल ओवर इंडिया में? <clears throat> तो जनता ने यहां पर जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए। यार देखो पांच मिनट का वीडियो और बाकी है, पांच दस मिनट की क्लास बाकी है, और क्या हम लोग आज सेंचुरी वापस से नहीं बना पाएंगे? चार सौ नब्बे पर कल की तरह आउट हो जाएंगे। जरा बच्चे यहां पर सपोर्ट करिए, आप सभी लोगों के सपोर्ट से ही बस बीस बच्चों की कमी है, चार सौ पैंसठ सत्तर पे पहुंच जाते ना, लगता है यार और दस बच्चे सपोर्ट कर दे तो सेंचुरी बन जाए, अच्छा लगता है ना, अच्छा लगता है कि नहीं लगता है? तो यार आप लोग सपोर्ट करिए थोड़ा सा, अच्छा लगता है सपोर्ट। हमारे हिंदुस्तान के लोग यार सपोर्ट करके ताजमहल को नंबर एक पे पहुंचा दे, तो सपोर्ट करिए, टिक के बैटिंग करिए थोड़ा सा। तो यहां पर जनता बोलिए सर सही जवाब होना चाहिए ऑप्शन नंबर थ्री। हमारे बिलियनर्स की रिपोर्ट में इंडिया जो है वो तीसरे नंबर पे आ गया है। ये हमारे नाइट जो फ्रैंक है उसने रिपोर्ट जारी की है कि हमारे देश नहीं पूरे वर्ल्ड में इंडिया की रैंक तीसरे पर आ गई है। और अल्ट्रा हाई नेटवर्थ मतलब जो बहुत ज्यादा पैसे पूंजीपति हैं पूरे वर्ल्ड में इनकी वृद्धि हुई है, नौ पॉइंट तीन परसेंट जो है ये यहाँ पे वृद्धि हुई है। भारत जो है अमेरिका नंबर एक पर है, दूसरे नंबर पे चाइना है और तीसरे के नंबर पे इंडिया आ चुका है। ये हमारे बिलियनर्स के मामले में, ठीक है ना। भारत में हमारे तीस मिलियन या से अधिक संपत्ति वालों में ग्यारह परसेंट की वृद्धि हुई है। भाई साहब देख रहे हो, ग्यारह परसेंट की वृद्धि हुई है तीस मिलियन या उससे अधिक की शुद्ध संपत्ति वालों में।
हैं। और हम लोग जो है वो कंगाल हुए जा रहे हैं। गवर्नमेंट जो है वो हम लोगों को एकदम लूटे मार रही है। ऐसा लग रहा है कि एकदम हम लोग जानते हो, पहले जब हमारे यहाँ पर पेट, वो पेट्रोल की कीमतें सत्तर अस्सी रुपए हुआ करती थी तो यही नेता बेचारे सड़क पे आ जाते थे, जनता के साथ कितना अन्याय हो रहा है, आमदनी इनके पास है नहीं और इनको पेट्रोल भराना पड़ रहा है सत्तर रुपए में, विरोध करिए सभी लोग। फिर हाँ हमने भी आया सही बोले यार, ये नेता लोग एकदम सही बोल रहे हैं, बताइए गवर्नमेंट सत्तर रुपए पेट्रोल कर दी है। फिर उसके बाद से क्या हुआ कि हमारे यहाँ पर जो खाने का तेल था वो सत्तर अस्सी रुपए हुआ करता था, तो हम लोग बोलते थे यार बड़ा महंगा तेल है यार, ये तो चालीस पचास रुपए में हुआ करता था, ठीक है। तो गवर्नमेंट कही कि यार बहुत बेकार गवर्नमेंट है, बिक गई है गवर्नमेंट। लेकिन उसके बाद से क्या हुआ, नई गवर्नमेंट आई और इस साल के बाद कोरोना पीरियड के बाद जब लोगों के पास ना नौकरियां थी ना लोगों के पास पैसा था, लेकिन फिर भी ये पूंजीपति बहुत तेजी से बढ़ रहे थे, है ना। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमारे हिंदुस्तान के लोगों के साथ अत्याचार की लाइन लगनी शुरू हुई। सबसे पहले पेट्रोल की कीमतें सौ को पार कर गई। मैं गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, ये मैं हिंदुस्तान एक हिंदुस्तानी के तौर पर बात कर रहा हूँ, ठीक है। हमारे जो कच्चा तेल है, जो हमारे यहाँ पर सॉरी सॉरी जो हमारे खाने का जो तेल है वो दो सौ रुपए का भैया सरसों का तेल, भाई एक लीटर तेल सरसों का दो सौ रुपए का भाई साहब, समझ रहे हो। अब यहाँ पे हमने पूछा कि शायद हो सकता है प्रोडक्शन में कमी हो रही हो, तो किसान से बात की तो उन्होंने बोला कि सरसों के जो तेल, सरसों की जो हमारी प्रोडक्शन है वो पिछले पांच सालों में सबसे ज्यादा हुई है पिछले साल, मतलब सरसों का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा हुआ है लेकिन तेल महंगे हो रहे हैं। फिर उसके बाद से आप देखेंगे कि हर एक चीज पर जी एस टी और दूसरे टैक्स देने पड़ते हैं, फिर भी हमारे देश के आम नागरिक को जिनकी पांच लाख से ज्यादा इनकम है वो मार्च में अपने ऐसे खोपड़ी को ऐसे खुजली कर रहा है कि वो इनकम टैक्स कैसे बचाए। आप में से भी बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनके पिताजी आज सोच रहे होंगे कि अप्रैल में उनकी सैलरी आएगी कि नहीं आएगी, कि भैया किसी से कर्जा मार के घर में काम चलाना पड़ेगा। तो ये है हर एक हिंदुस्तानी, मतलब लगभग ये मैं बात करूंगा तो पचहत्तर करोड़ से ज्यादा हिंदुस्तानी आजकल इसी से जूझ रहा है। लेकिन ये रिपोर्ट बोल रही है कि हमारे यहाँ पर पूंजीपति जो है वो पूरे वर्ल्ड में तीसरे नंबर पे सबसे ज्यादा है, ठीक है। तो ये चीजें हमको याद रखनी है। बताइए कंप्यूटर जी, कंप्यूटर जी कुछ कहना चाहते हैं।
हाँ, अगर आपका ज़्यादा नहीं चलने तो फिर वो पेन।
ए भैया आवाज आ रही है कि नहीं? हेलो हेलो हेलो, अभी आवाज आ रही है। अपने आप का एक नया प्रोडक्ट है और बड़ा अनोखा सा प्रोडक्ट है जो कि हमारे यहाँ पर जो डॉग है उनकी हेल्थ के इंश्योरेंस के लिए काम करने वाला है। तो आपको यहाँ पर बताना भैया, ये आपके सामने ऑप्शन लिखे हुए हैं, कौन सा ये इंश्योरेंस कर रहा है। बेचारे अगर बीमार हो गए है ना, बेचारे की अगर गर्लफ्रेंड छोड़ के भाग गई, डिप्रेशन में चले गए है ना, तो उनके लिए पूरी की पूरी है ना मेडिकल असिस्टेंस देने वाला है। जो अमीर लोग हैं ना वो अपने यहाँ पर अपने कुत्तों का इंश्योरेंस कराएंगे। वही पूंजीपति, हम लोग के यहाँ के जो कुत्ते होते हैं उनको ऐसे दूध डाल दो, रोटी फेंक दो, वो खा करके बुलडोजर हुए रहते हैं, समझ रहे हो कि नहीं, बुलडोजर हुए रहते हैं, उनको ना जरूरत है इंश्योरेंस इंश्योरेंस की, है ना। तो गाइज ये जो आते हैं हम <clears throat> आजकल के जो नए नए तरीके के कुत्ते आ रहे हैं, उनके बढ़िया जो है वो चोटी बांध दी जाती है, उनको बढ़िया शैम्पू से नहलाया जाता है, लाइफ बॉय साबुन से नहीं नहाते हैं वो, वो नहाते हैं बढ़िया वाले शैम्पू से जो चार सौ पाँच सौ का आता है, इतना बड़ा वाला, लगाने के बाद एकदम वो हीरो बन जाते हैं, है ना, हम लोगों से अच्छे चमकते हैं वो। <clears throat> तो यहाँ पर फ्यूचर जनरल इंश्योरेंस कंपनी की हम लोग बात करेंगे। तो फ्यूचर जनरल हमारी जो इंश्योरेंस कंपनी है वो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये पालतू कुत्तों के लिए एक व्यापक स्वास्थ्य बीमा है, जिसमें आप क्या कर सकते हैं, अपने पालतू कुत्तों का बीमा करा सकते हैं। कितने रुपए में? तीन सौ तेईस रुपए प्रतिमाह से आप जमा करिए। आपका बच्चा अगर बच्चा बोल रहे देखिए कुत्ता अगर आपका स्वस्थ है तो जमा करते रहिए, बाद में उसको किसी बीमारी की, सर्जरी की, है ना, या उसको अगर मृत्यु हो गई है तो आपको यहाँ पर पैसा मिलने वाला है, समझ रहे हो कि नहीं। तो भैया देखिए पालना बहुत जरूरी है जानवरों को, क्योंकि जानवर जो है, जानवर और इंसान में यही फर्क होता है कि जानवर इंसान जो है जानवरों की फीलिंग को भी समझता है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आजकल के जानवर जो हैं वो इंसानों से दो कदम आगे हैं। अगर आप किसी कुत्ते को, किसी डॉग को अगर आप पालते हैं तो वो क्या करता है, वो इतना ज़्यादा आपसे जुड़ जाता है, लगाव हो जाता है कि मुझे लगता है कि वो अपने आप में एक इंसानों से ज़्यादा वफादारी शो करता है। आप एक इंसान को अपने यहाँ पर पालिए और एक कुत्ते को पालिए, देखिए कौन ज़्यादा वफादार है, ठीक है। चलिए तो गाइस इसी के साथ आज को अलविदा कहने का वक्त आ गया है। यहाँ पर आप देखेंगे कि कंप्यूटर जी कुछ क्वेश्चन पूछना है, where does the Palk Strait lie? Palk Strait होना चाहिए, पाक स्ट्रेट ये कहां पर लाई करता है। Name the pass between Kailash Mansarovar, Kailash और मानसरोवर के बीच में जो पाक है, सॉरी पास है, उसका नाम बताइए। लो, लोटक लेक के बारे में कंप्यूटर जी पूछ रहे हैं, हाईएस्ट डैम इंडिया का कौन सा, ये भी बता दीजिए। तो इसी के साथ अगर आप किसी भी हमारे testbook के कोर्स में जुड़ना चाहते हैं तो कूपन कोड एक ही है, आप सभी लोगों का अपना प्यारा कूपन कोड पंकज सी, ये रहा आपका कूपन कोड। और अगर आप testbook पास खरीदना चाहते हैं तो पैक पास, पैक लगाइए और उसमें पास लगा दीजिए, तो पैक पास आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो गाइस इसी के साथ आज से अलविदा लेने का वक्त आ गया, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अलविदा, सायोनारा। और भैया देखो आज भी हम लोग पाँच सौ से चूक गए, ये जो है ना देखो अच्छा यार चार सौ छियानवे बच्चे आ रहे हैं, लेकिन क्या होता है कि हम लोग यहाँ पर क्या होता है चूक जाते हैं, चूक जाते हैं पाँच सौ में, तो क्या हो जाता है सेंचुरी नहीं लग पाई। तो सेंचुरी लगाने के लिए आप लोगों को सुबह उठना पड़ेगा, ठीक है। Bye guys, take care and पांच तारीख को फरवरी का रिवीजन है छह बजे से आठ बजे तक, आइएगा जरूर, निमंत्रण पत्र भिजवा देंगे और कल भी आपकी क्लास होगी। <laughs>